नमस्कार, मैं प्रिया। आज है इकतीस मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय ने निकाली छियासठ पदों पर रिक्तियां। बिहार में कोविड 19 से अनाथ हुए बच्चों को हर महीने दिए जाएंगे पंद्रह सौ रुपए। बिहार में कोरोना संक्रमण के मामले हुए कम। बिहार में सात दिन के अंदर मिल सकेगा मृत्यु प्रमाण पत्र। इक्कीस हजार तक कमाने वालों के परिवार को मिलेगा अब पेंशन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सीरियस धोखाधड़ी जांच कार्यालय ने निकाली छियासठ पदों पर रिक्तियां। Serious Fraud Investigation Officer में नौकरी की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी। भारत सरकार के कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय के अधीन गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय अल्प अवधि अनुबंधन आधार पर जूनियर कंसल्टेंट, सीनियर कंसल्टेंट और यंग प्रोफेशनल्स के पदों पर आवेदन की मांग की गई है। जा, मिली जानकारी के अनुसार गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय की तरफ से कुल मिलाकर छियासठ रिक्तियां निकाली गई हैं। इच्छुक उम्मीदवार SFIO की आधिकारिक website sfio.nic.in पर उपलब्ध कराए गए application form के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदकों को सलाह दी जाती है कि 18 जून 2021 से पहले आवेदन फॉर्म को गंभीर धोखाधड़ी जांच कार्यालय के ऑफिस में भेजना होगा। बिहार में कोविड 19 के मिले 1500 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 1475 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 18,377 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो Araria में तिरसठ, अलवर में पांच, औरंगाबाद में नौ, बांका में तीन, बेगूसराय में अंठावन, भागलपुर में सोलह, भोजपुर में सात, बक्सर में दो, दरभंगा में पैंतीस, east Champaran में छत्तीस, Gaya में उन्नीस, गोपालगंज में चौसठ, jamui में बारह, jehanabad में छह, kaimur में चार, katihar में तिरसठ, khagaria में अड़तीस, kishanganj में छत्तीस, lakhisarai में बारह, madhepura में पचास, madhubani में सत्तर, munger में उनसठ, muzaffarpur में इक्यासी, nalanda में चौरासी, nawada में सोलह, Patna में एक सौ इकसठ, purnea में इकसठ, rohtas में दस, saharsa में सैंतीस, samastipur में बयालीस, saran में सैंतालीस, शेखपुरा में पांच, sheohar में उन्नीस, sitamarhi में अठारह, siwan में चौवालीस, supaul में इक्यासी, vaishali में बत्तीस, West Champaran में साठ मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही दस ऐसे मामलों की पुष्टि हुई है जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल बिहार के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर चार हजार एक सौ तीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। वहीं बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में एक लाख चार सौ चौरानवे सैंपल की जांच की गई है। बिहार में कोविड 19 से अनाथ हुए बच्चे को हर महीने दिए जाएंगे पंद्रह सौ रुपए। कोविड 19 के कारण कई लोगों की जान अब तक जा चुकी है। हालांकि कई ऐसे घर भी हैं जहां पर एक ही परिवार के कई लोगों की जान चली गई है। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोविड 19 के कारण अनाथ हुए बच्चों को सरकार की तरफ से राशि मुहैया करवाने का ऐलान किया है, जिसके तहत पंद्रह सौ रुपए प्रति महीने देने का ऐलान किया गया है। इसके अलावा उनकी शिक्षा का पूरा ख्याल भी रखा जाएगा। इसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट जारी किया है। उन्होंने कहा कि वैसे बच्चे बच्चियों जिनके माता पिता दोनों की जान कोविड 19 के कारण चली गई है तो उनको बाल सहायता योजना के तहत प्रति माह पंद्रह सौ रुपए दिए जाएंगे। इसके साथ ही बच्चे बच्चियों के अभिभावक जिनके नहीं है उनकी देखरेख बाल गृह में भी की जाएगी। ऐसे अनाथ बच्चियों का कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में प्राथमिकता पर नामांकन कराया जाएगा।
श्रवण कुमार ने जीविका दीदियों को भुगतान के लिए सरकार को बताया गंभीर। ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री श्रवण कुमार ने हाल ही में जीविका दीदियों को भुगतान किए जाने को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि वर्तमान में राज्य के जीविका समूह काफी संबल हो चुका है। राज्य सरकार ने सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को दिया जाने वाला भोजन बनाने का काम भी जीविका समूह को सौंप दिया है। इसके अलावा भी ग्रामीण इलाकों में कई तरह के काम से समूह से जुड़ी महिला को आत्मनिर्भर कहा जा सकता है। इसके आगे उन्होंने कहा कि जीविका दीदियों द्वारा बनाए जा रहे मास्क की खरीद पंचायती राज विभाग द्वारा की जा रही है, उनका भुगतान भी पंचायती राज विभाग द्वारा ही किया जाना है। अगर जीविका समूह के द्वारा किसी तरह की शिकायत मिलेगी तो तत्काल संबंधित अधिकारी से बात कर भुगतान कराया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बाढ़ की तैयारियों के संबंध में की प्रमंडलवार बैठक। बिहार के बाढ़ग्रस्त इलाकों में जनप्रतिनिधियों के सुझाव पर अधिकारियों को काम करने का निर्देश दिया गया। इसको लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राज्य में बाढ़ की तैयारियों के संबंध में एमपी, एमएलसी, एमएलए के साथ प्रमंडलवार बैठक में प्राप्त सुझाव से संबंधित समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान जनप्रतिनिधियों ने अपने अपने क्षेत्र से संबंधित बाढ़ की तैयारियों को लेकर और भावी परियोजनाओं को लेकर महत्वपूर्ण सुझाव दिए। इस बैठक में संबंधित विभाग ने अधिकारी भी जुड़े थे, जिसमें सीएम ने कई दिशा निर्देश अधिकारियों को दिए हैं। इसके साथ ही बैठक के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 15 जून तक क्षतिग्रस्त हुए सड़कों, पुल पुलिया की पूर्ण स्थापना को प्राथमिकता के साथ पूरा करने का आदेश जारी किया है। इसके साथ ही उन्होंने तटबंधों की ऊंचीकरण, पक्कीकरण और सुदृढ़ीकरण कार्य को तेजी से पूरा करने की बात कही है। बिहार में सात दिन के अंदर मिल सकेगा मृत्यु प्रमाण पत्र। बिहार में सात दिन के अंदर मृत्यु प्रमाण पत्र दे दिया जाएगा, खासकर वैसे लोगों को जिनकी जान कोविड 19 के कारण गई है। उन्हें मृत्यु प्रमाण पत्र देने में संबंधित निकाय या जिला काफी देर कर रहा है। जिला स्तरीय कार्य में इसको लेकर काफी फजीहत भी हो रही है। इसी वजह से लोगों को काफी परेशानी हो रही है। कई जिलों में सरकारी अस्पतालों से कोविड नाइन्टीन से जान जाने पर मृत्यु प्रमाण पत्र देने में काफी समस्या होती है। हाल ही के कुछ दिनों में इसकी दर्जनों शिकायत राज्य सरकार को मिली है, जिसके बाद अब मृत्यु प्रमाण पत्र परिजनों को देने में देरी को सरकार ने गंभीरता से लिया और सभी जिलों को जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिसके तहत सभी जिलों को सख्त निर्देश देते हुए सभी लंबित मामलों का तुरंत निपटारा का आदेश भी जारी किया गया है। एक जून से अनलॉक पर आज आ सकता है फैसला। कोविड 19 के मामलों में बिहार में गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं इसी बीच बिहार सरकार एक जून से अनलॉक की तरफ कदम बढ़ा सकती है। खबरों की माने तो आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कोई फैसला ले सकते हैं। इसको लेकर क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक आज आयोजित करवाई गई है, जिसमें कि कई तरह की छूट के साथ सरकार लॉकडाउन को लागू कर सकती है। बिहार आईएमए के डॉक्टर अध्यक्ष अजय कुमार ने सरकार से मांग की है कि अभी लॉकडाउन समाप्त नहीं किया जाए, कुछ रियायतें जरूर दी जाए। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन का काफी अच्छा असर हुआ है, संक्रमितों की संख्या कम हुई है और जान गंवाने वाले लोगों के दर में भी कमी देखी गई है। अभी जो गंभीर मरीज पहले से भर्ती है उनकी जान जा रही है। ऐसे में सरकार कुछ रियायत लोगों को दे सकती है।
आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे दीपाली किशोर की। दीपाली किशोर का जन्म बिहार की राजधानी Patna में 6 जनवरी उन्नीस सौ नवासी को हुआ था। दीपाली किशोर एक भारतीय गायिका हैं। वो इंडियन आइडल तीन की फाइनलिस्ट थी। वो बॉलीवुड अभिनेता जॉन अब्राहम के साथ भी दिखाई दे चुकी हैं और फिल्म गोल के एक समूह गीत का प्रदर्शन कर चुकी हैं। उन्होंने फिल्म डॉन मुथुस्वामी के लिए एक गाना गाया है। गीत आई लव यू है, जिसे अनु मलिक ने संगीतबद्ध किया है। उन्होंने इंडियन आइडल सीजन चार में मयांग चांग के साथ ऑडिशन और रूबरू की मेजबानी की। उन्होंने आभास जोशी के साथ डीडी नेशनल पर एक संगीत शो भारत की शान सिंगिंग स्टार की मेजबानी की। दीपाली महुआ टीवी पर भोजपुरी सोप बड़की मलकाएं में अभिनय कर रही हैं। उन, उनका नवीनतम बॉलीवुड गीत की एंड का में मिथुन के साथ में जी हुजूरी है। बिहार में बालू और पत्थर खनन मजदूरों को भी मिल सकेगा सरकारी योजना का लाभ। बिहार में बालू और पत्थर खनन मजदूरों को भी सरकारी योजना का लाभ देने का मन सरकार बना रही है, जिसको लेकर मजदूरों के संरक्षण और कल्याण की नीति बनाई जाएगी। इस संबंध में खान एवं भूतत्व विभाग गंभीरता से विचार विमर्श कर रहा है। सब कुछ सही रहा तो इस साल तक इस नीति को लाने की तैयारी की जा रही है। इसका फायदा करीब एक लाख मजदूरों को मिल सकेगा। फिलहाल इस तरह की नीति नहीं होने की वजह से खनन में लगे मजदूरों के साथ कोई भी अप्रिय घटना होने पर उनको या उनके परिवार को उचित सहायता नहीं मिल पाती है। सूत्रों के अनुसार खनन कार्य में जुटे मजदूर बंदोबस्त धारियों की देखरेख में काम करते हैं। इन मजदूरों का काम जोखिम भरा होता है। इनका पंजीकरण नहीं होने की वजह से सरकार को मजदूरों की संख्या सहित अन्य जानकारी नहीं होती है। फ्लाइट ऑपरेशन में होने वाला है बड़ा बदलाव। फ्लाइट से सफर करने वालों के लिए अहम सूचना। कोविड 19 के कारण घरेलू फ्लाइट की ऑपरेशन में बदलाव करने का ऐलान किया गया है। इसका असर पहले से चल रहे फ्लाइट के शेड्यूल पर देखने को मिल सकता है, जिसमें बदलाव होने की संभावना देखी जा रही है, जिसके तहत एक जून से देश के अंदर पचास प्रतिशत ही घरेलू उड़ान को मंजूरी दी गई है। इस संबंध में दो दिनों पहले ही डीजीसीए की तरफ से एक जरूरी दिशा निर्देश जारी किया गया था। इस फैसले का असर Patna एयरपोर्ट पर देखने को मिल सकता है। लोकनायक जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट से भी पचास प्रतिशत के तहत ही फ्लाइट को ऑपरेट किया जाएगा। इसको लेकर Patna एयरपोर्ट के डायरेक्टर ने अपनी जानकारी साझा कर दी है। सोमवार को इसकी लिस्ट जारी करने की उम्मीद जताई जा रही है। नदी पर बने छतरी पुल से गुजर रहे लोगों के साथ हुआ हादसा। यह वाकया sitamarhi जिले का है, जहां पर यास चक्रवात के चलते लगातार तीन दिनों से हुई मूसलाधार बारिश से जिले से गुजरने वाली नदियों के जलस्तर में वृद्धि हो गई। बागमती नदी के जलस्तर में हुई वृद्धि और तेज धारा में बेलसंड प्रखंड के चंदोली घाट पर बना चचरी पुल देखते ही देखते बह गया। वहीं इस दौरान नदी पार कर रहे कई लोगों ने दौड़कर अपनी जान भी बचाई। वहीं कुछ लोगों ने तो दूसरे किनारे पर छलांग लगा दी। चचरी बह जाने से लोगों के लिए अब नदी आर पार करने के लिए एकमात्र सहारा नाव रह गया है। बिहार के राज्यपाल पहुंचे एसपी के घर। बीते दिन बिहार के राज्यपाल फागू चौहान अचानक से एसपी के घर पहुंचे। राज्यपाल एसपी के सरकारी आवास पर लगभग डेढ़ घंटे तक रुके। राज्यपाल के पहुंचने से पहले ही आरा जिले के डीएम भी वहां पहुंच चुके थे, जिसके बाद भोजपुर के जिलाधिकारी रोशन कुशवाहा और एसपी राकेश कुमार दुबे ने आवास पर एक साथ राज्यपाल का स्वागत किया। इस दौरान राज्यपाल के आवागमन के पूरे रास्ते में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। रास्ते में आमतौर पर लगने वाले जाम को लेकर भी पूरी सजग दिखी। मिली जानकारी के अनुसार राज्यपाल पोता और भांजा सहित आरा पहुंचे थे। एक गाड़ी में खुद राज्यपाल और दो गाड़ियों में परिवार के सदस्य थे। इसके बाद राज्यपाल एवं भोजपुर एसपी के बीच लंबी बातचीत हुई। हालांकि राज्यपाल अपने भाई के गुजर जाने को लेकर काफी दुखी थे। स्पेशल ट्रेन के फेरों में हुई वृद्धि। आठ स्पेशल ट्रेन के फेरे में वृद्धि कर दी गई है। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए उनकी सुविधा के लिए मुंबई सेंट्रल, उधना, राजकोट से दानापुर, samastipur और भागलपुर के मध्य वर्तमान में चलाए जा रहे आठ स्पेशल ट्रेनों के फेरे में वृद्धि की गई है, जिसके तहत सभी स्पेशल ट्रेनें पहले से आरक्षित होंगी। इतना ही नहीं, ट्रेन संख्या शून्य नौ शून्य एक एक आज, ट्रेन संख्या शून्य नौ शून्य एक दो दो जून को, ट्रेन संख्या शून्य नौ शून्य चार नौ एक तीन पाँच और सात जून को, ट्रेन संख्या शून्य नौ शून्य पाँच शून्य तीन पाँच सात और नौ जून को, शून्य नौ एक एक सात चार जून को, ट्रेन संख्या शून्य नौ एक एक आठ सात जून को, ट्रेन संख्या शून्य नौ पाँच दो एक दो जून को, वहीं ट्रेन संख्या शून्य नौ पाँच दो दो पाँच जून को परिचालित की जाएगी। निजी जमीन पर पौधे लगाने पर पैसे खर्च करेगी बिहार सरकार। बिहार में तैंतीस फीसदी हरित आवरण का लक्ष्य हासिल करने के लिए बिहार सरकार पूरी कोशिश कर रही है। इसी बाबत ग्रामीण विकास विभाग मनरेगा के तहत चालू वित्तीय वर्ष में दो करोड़ पौधे लगाने का ऐलान कर दिया गया है। यही कारण है कि सरकार निजी भूमि पर पौधारोपण करने वालों को प्रोत्साहित भी करने वाली है। इसके तहत ऐसे व्यक्ति जो कि निजी भूमि पर लगाए गए पौधे की सुरक्षा हेतु जेवीएन के साथ ही सिंचाई हेतु चापाकल या ट्रॉली से पटवन की ग्रामीण विकास विभाग की तरफ से दिया जाएगा। वहीं अब निजी भूमि पर लगाए गए पौधे की सुरक्षा हेतु जेवीएन के साथ ही सिंचाई हेतु चापाकल या ट्रॉली से पटवन की ग्रामीण विकास विभाग देगा। वहीं निजी भूमि के मामले में यदि दो इकाई के क्लस्टर 200 मीटर की दूरी के अंदर उपलब्ध हो तो उनकी दो इकाइयों के लिए एक चापाकल के लिए सरकार अनुदान देगी। बिहार में कोविड 19 वैक्सीनेशन में आई रुकावट पर बोले स्वास्थ्य मंत्री। बिहार में कोविड 19 के जारी माहौल के बीच वैक्सीनेशन की रफ्तार धीमी हो गई है। पिछले कुछ दिनों से 18 से 44 साल के लोगों का टीकाकरण पूरी तरह से बंद है। हालांकि कोविड 19 की दूसरी लहर के कारण टीकाकरण में कमी आई थी। वहीं दूसरी तरफ स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का कहना है कि दो से तीन दिनों में टीके की आपूर्ति हो जाएगी। अभी पैंतालीस साल से ऊपर के लोगों को टीका दिया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि लोगों में दूसरी डोज को लेकर रुझान कम दिख रहा है। ऐसे में लोगों से अपील करूंगा कि वो दूसरा डोज जरूर ले। इसके साथ ही उन्होंने पंद्रह जून के बाद बड़े पैमाने पर टीके का उत्पादन होने की बात कही है। स्लाइन गार्गल आरटीपीसीआर टेस्ट को आईसीएमआर ने दी मंजूरी। स्लाइन गार्गल आरटीपीसीआर टेस्ट को मंजूरी आईसीएमआर की तरफ से दे दी गई है, जिसके बाद अब टेस्ट के लिए घंटों लाइन में लगने की जरूरत आम नागरिकों को नहीं होगी। आईसीएमआर की तरफ से मिली मंजूरी के बाद अब चंद घंटों में टेस्ट के नतीजे आपके सामने होंगे। नागपुर के national environmental engineering research institute ने कोविड नाइन्टीन टेस्ट का आसान तरीका ढूंढ लिया है, जिससे आरटीपीसीआर जितने सटीक नतीजे मिलते हैं। इस बाबत आईएमबी की तरफ से ट्वीट करते हुए लिखा गया है कि यह प्रक्रिया काफी सिंपल है, इसमें स्वैब की जरूरत नहीं है और काफी जल्द ही इसके नतीजे मिल जाते हैं, जिसके तहत अब पंद्रह सेकंड गरारे करने के बाद उसे ट्यूब में डालना होता है और तीन घंटे के अंदर आपका परिणाम सामने आ जाता है।
दरभंगा एयरपोर्ट से muzaffarpur की शाही लीची का उड़ा विमान। दरभंगा एयरपोर्ट ने रविवार को एक नया इतिहास दर्ज किया है, जिसके तहत सरकार ने नागरिक विमानन मंत्रालय की अति महत्वाकांक्षी कृषि उड़ान योजना के तहत पहले विमान एस जी नौ सौ पैंतालीस विश्वविख्यात muzaffarpur की शाही लीची लेकर उड़ान भर चुका है। निर्यातक सीजे डार्कल के लिए मुंबई के लिए पहले दिन कुल इकहत्तर पैकेट लीची भेजे गए हैं। इस दौरान सुरक्षा मानकों का पूरा ध्यान रखा गया है। एयरपोर्ट के निदेशक विप्लव कुमार मंडल ने बताया कि विश्व स्तर पर ख्याति प्राप्त muzaffarpur की शाही लीची के इकहत्तर पैकेट पहले दिन दरभंगा से मुंबई के लिए भेजे गए। निर्यातक की सुविधा अनुसार यह सुविधा दिल्ली, बेंगलुरु, कोलकाता, हैदराबाद आदि महानगरों के लिए जाने वाली फ्लाइट में शीघ्र उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी बिहार की लीची काफी रास आ गई है। यही कारण है कि मन की बात कार्यक्रम के दौरान उन्होंने शाही लीची का जिक्र किया। रविवार को मन की बात में उन्होंने देश को बताया कि शाही लीची क्या है और कैसे यह बिहार का ब्रांड बन रही है। तेईस हजार गांव के अड़तीस हजार बूथों पर मना सेवा ही संगठन कार्यक्रम। बीते दिन भाजपा के कार्यकाल को सात साल पूरे हो गए थे, जिसके बाद कोविड 19 के माहौल में भाजपा की तरफ से सेवा ही संगठन कार्यक्रम का आयोजन करवाया गया था। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार के सात साल पूरे होने पर प्रदेश भाजपा के कार्यकर्ताओं द्वारा सूबे के तकरीबन तेईस हजार गाँव के लगभग अड़तीस हजार बूथों पर सेवा कार्य किया गया। इन बूथों पर भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा जरूरतमंदों के बीच मास्क, सैनिटाइजर, साबुन, इम्यूनिटी किट आदि सामग्रियों का वितरण किया गया। वहीं कई स्थानों पर लोगों के temperature, pulse, oxygen level, blood glucose आदि चिकित्सीय जांच भी की गई। ईटीवी भारत के रिपोर्टर पर एफआईआर को लेकर तेजस्वी यादव ने सरकार का किया घेरा। एम्बुलेंस मामले में ईटीवी भारत के पत्रकार उमेश पांडे पर हाल ही में एफआईआर दर्ज कर दी गई है, जिसको लेकर तेजस्वी यादव ने सरकार को निशाने पर लिया है, जिसके तहत बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर इस मामले में सरकार की आलोचना की है। इसके तहत उन्होंने लिखा कि नीतीश कुमार ने नई परिपाटी शुरू कर दी है। सरकार की खामियों और जमीनी हकीकत को रिपोर्ट करने वाले पत्रकार के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो रही है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने फर्जी एम्बुलेंस का पर्दाफाश करने वाली ईटीवी भारत के पत्रकार के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुआ है। आपको बता दें कि बिहार के बक्सर जिले के चर्चित एम्बुलेंस मामले को प्रमुखता से दिखाने पर ईटीवी भारत के संवाददाता उमेश पांडे पर एफआईआर दर्ज की गई है, जो कि विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी परशुराम चतुर्वेदी ने दर्ज करवाई है। इक्कीस हजार तक कमाने वालों के परिवार को मिलेगी पेंशन। केंद्र सरकार की तरफ से जारी किए गए नई अधिसूचना के अनुसार इक्कीस हजार तक कमाने वालों के परिवारजनों की अगर कोविड 19 के कारण जान गई है तो वैसे परिवार को पेंशन दिया जाएगा। हालांकि दिव्यांगजनों के मामले में आय सीमा पच्चीस हजार तय की गई है। सरकार ने कहा है कि ऐसे पीड़ित परिवार सम्मान का जीवन जी सके और जीवन स्तर को बेहतर बना के रख सके, जिसके तहत यह चौबीस मार्च दो हजार बीस से लागू माना जाएगा और इस तरह के सभी मामलों के लिए यह सुविधा चौबीस मार्च दो हजार बाईस तक उपलब्ध होगी। खबरों की माने तो इन व्यक्तियों के आश्रित पारिवारिक सदस्य मौजूदा मानदंडों के अनुसार संबंधित कर्मचारी या कामगारों के औसत दैनिक वेतन या परिश्रमिक के नब्बे फीसदी के बराबर पेंशन का लाभ पाने के हकदार होंगे।
भाजपा ने नेता भाजपा ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव से की अपील। बिहार में कोविड 19 के माहौल के बीच राजनीतिकरण भी जोर शोर से देखने को मिल रहा है। जहां एक तरफ सरकार का विपक्ष पर निशाना सध रहा है, वहीं दूसरी तरफ सरकार भी विपक्ष को बख्शने के मिजाज में नजर नहीं आ रही है। इसी क्रम में बीते दिन भाजपा नेता निखिल आनंद ने तेजस्वी यादव को आड़े हाथों लिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव जिस तरीके से दिल्ली में बैठकर लगातार ट्विटरबाजी कर रहे हैं, उसके कारण उनकी गंभीरता खत्म हो उसके कारण उनकी गंभीरता खत्म होती जा रही है। उनका मकसद सिर्फ खबरों की सुर्खियों में बने रहना है। बिहार सरकार कोविड 19 जांच और टीकाकरण को लेकर पूरी तरह गंभीर होने के साथ ही सतत प्रयत्नशील भी है। हम तो कोविड 19 जांच और वैक्सीनेशन को सफल बनाने के लिए आम जनता के साथ पक्ष विपक्ष और सभी क्षेत्र के लोगों से लगातार सहयोग की अपील कर रहे हैं। प्यारे भाई तेजस्वी जी और राजद के लोगों से अपील है कि वो स्थानीय केंद्र पर जाकर खुद टीका लगवाएं। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। सत्रह सौ चौहत्तर में भारत में पहला डाक सेवा कार्यालय आज ही के दिन खोला गया था। अठारह सौ सड़सठ में बंबई में प्रार्थना समाज की स्थापना आज ही के दिन हुई। उन्नीस सौ इक्कीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के झंडे को अंगीकार आज ही के दिन किया गया। उन्नीस सौ उनसठ में बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा को तिब्बत में निर्वासन के बाद भारत में शरण दी गई। दो हज़ार दस में भारत में मान्यता प्राप्त हर प्राइवेट स्कूल में गरीब बच्चों के लिए पच्चीस फीसदी सीटें आरक्षित करने का कानून बनाया गया। आज ही के दिन को विश्व धूम्रपान निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब घर बैठे बैठे पता लगाएं नजदीकी आधार सेवा केंद्र। अब आप घर बैठे बैठे ऑनलाइन माध्यम से नजदीकी आधार सेवा केंद्र का पता लगा सकते हैं। सबसे पहले आप UIDAI के वेबसाइट को ओपन करें। इसके बाद माई आधार सेक्शन में जाएं और गेट आधार विकल्प पर क्लिक करें। इसके बाद आपको locate and enrolment centre link पर क्लिक करना होगा और अब आपको राज्य पिन कोड, शहर और जिले का नाम डालकर लोकेट और your near by आधार सेवा केंद्र और आधार एनरोलमेंट सेंटर का विकल्प मिलेगा। डिटेल्स डालने के बाद आपको ऑटो जनरेट कैप्चा टाइप करना होगा। अब लोकेट पर क्लिक करें। सचिन तेंदुलकर ने अपने करियर में दो बातों का मलाल रहने की कही बात। चौबीस सालों तक इंटरनेशनल क्रिकेट पर राज करने वाले दुनिया के महान बल्लेबाजों में शामिल भारत के पूर्व क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर ने अपने नाम कई रिकॉर्ड दर्ज किए हैं। हालांकि इसके बावजूद उन्हें अपने क्रिकेट करियर में दो चीजों का मलाल आज तक है, जिसके तहत उन्होंने बताया कि पहला, उन्हें इस बात का मलाल है कि वो कभी सुनील गावस्कर के साथ नहीं खेल पाए। इसको लेकर उन्होंने कहा कि जब बड़े हो रहे थे तो गावस्कर मेरे बैटिंग हीरो थे, एक टीम के तौर पर उनके साथ नहीं खेलने का हमेशा मलाल रहेगा। इसके साथ ही उन्होंने आगे कहा कि मेरे बचपन के हीरो सर विवियन रिचर्ड्स के खिलाफ नहीं खेलने का मेरा दूसरा मलाल है। मैं भाग्यशाली था कि मैं उनके खिलाफ काउंटी क्रिकेट में खेल पाया, लेकिन मुझे अभी उनके खिलाफ एक इंटरनेशनल मैच नहीं खेलने का मलाल है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 30 मई को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम छियालीस हजार पाँच सौ नब्बे रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम सैंतालीस हजार पाँच सौ नब्बे रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो इकहत्तर हजार छह सौ रुपए था। वहीं राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत छियानवे दशमलव दो शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल नब्बे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है दिव्यांशु कुमारी, सतीश कुमार, अनवर करीम खान, रंजीत मेहता, रोशन कुमार, पुरुषोत्तम कुमार, विवेक कुमार भोजपुरी, राजीव रंजन सोनी, सब प्रहलाद कुमार, मृत्युंजय कुमार, प्रीति यदुवंशी। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोविड नाइन्टीन के वर्तमान माहौल को देखते हुए सरकार को लॉकडाउन में ढील देनी चाहिए या इसी सख्ती के साथ पहले की तरह ही जारी रखना चाहिए? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।